इससे ट्रांस्पर्स नीचर के बारे में पता लगा तो अब रे ओफ अन पॉलराइज इंसिदेंट और ग्लास प्लेट फिप्टी सैवन डिग्री तो होगा क्या तो जब पॉलराइज एंगल फिफ्टी सैवन डिग्री है तो होता क्या कि रिफ्लेक्टिड रहे तो कंप्लीटी पॉलराइज हो जाएगी और ट्रांस्मिट्टिड पार्शली पॉलराइज होगी पार्शल पॉलराइज होती है